सबसे पहले मैं आप लोगों को यह जो परिच्छा हो रही है उसको अच्छे से देने का फॉर्मूला बता दे रहा हूं कि बहुत ज़रूरी है यह जानना कि हमें क्या करना है कि सबसे पहले आपको यह करना है कि आप लोग अपने दो आइडेंटिटी प्रूफ ऐसा रखेंगे जिसमें आपका डेट ऑफ बर्थ क्लियर क्लियर लिखा हो डेट का मतलब दो मार्च उन्हीं सो पंचांडे जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वह स्पर्च लिखा हो रोहिज जी के साथ ऐसी दुरघटना हो गई थी परिश्चा देने के आधार काट लेके गए थे और उसमें खाली उनका इयर ऑफ बर्थ लिखा हुआ था कि 2019 जो भी उमर रही हो और उनको वापत कर दिया देखिए कितना अफसोस हुआ होगा परिश्चा के अंदर पर प्रयास करें आप लोग एक घंडा पहले पहुंचने का आपको लगे गारे अब जैसे जो लोग दिल्ली में हैं उनकी दोबार नहीं करता है दिल्ली में ट्रा अधिर भाली में मैं तीन-चार दिन पहले मैं अधा गंडा बेरेक्ट पुरिश्टेसंदे गाड़ी खड़ी रही और मुझे अगली जो गाड़ी पखणनी थी वो मिस्तर रही है घर से प्रयास करें अगर साथ मुझे पहुंचना है सेंटर तो आप शेवे पहुंच जाए सब्सक्राइब जाना पड़े तो अगले उसे एक दिल पहले खाथ ही निकलिएगा है कि कलकत्ता में फेस्टिवल मूर चुड़ हो जाता है लोग भूमने निकल जाते हैं मेट्रो रेल चालू रहेगी कलकत्ता वालों को बतादू कि आप लोग स्याल्दा इस्टेशन उतरिएगा रेल्वे इस्टेशन पर ही मेट्रों का जंग्सन है कि सेक्टर पांच के लिए टिकट लेगेगा टिकट पड़ेगा 15-20 रुपेगा और स्याल्दा से आप लोग सी लिए पैदल चलने का मन हो तो पस्ती का देना गाडियां यह चलेगी नहीं कि लिए इस्टेशन उतर करके वहां से आप मेट्रों कर लिए कर लिएट पर ओंठ ज़ना पड़ता है तो सर्म एंपिड रोड से महात्मा गांडी एंपिड रोड से भी प्रीजी हो गांना हम लोग तो हावडा रूडवाल है हावडा रूड पे आपको आना पड़ेगा एंप्स एंप्स Кाहाना पड़ेगा ő तहील आप एंपी मुझे पता है आई जाज सियर रास्ते का देख लीजेगा आप लोग कलकत्ता वाले खासकर बिल्ली वालों का पता नहीं जैपूर में भी ऐसा हो जाता है कि एक मैडम हमेरों करती है बोली सर उससे बादा गंडा लेट पहुंची थी घुजने नहीं दिया उससे बादा गंड दूसरी बाद देखें एक इसाननेशन सेंटर पर मैंने देखा है कि लोग मोटी मोटी कुछ सखें लेके पढ़ने बैठ जाते हैं लास्ट मुमेंट में आपको अगर पता चल जाए कहीं से लीक हो जाए यहां यह च्छे प्रस्णा रहत कोड़ लेते हैं तो जरूर किताब क्योंकि आपका एक पढ़ेंगे तीन भूल जाएंगे और विश्वास नहीं कि अगर जो दूतरी बार दे रहा है परिक्षा वो अपने दिल पर हाथ रखके देख ले उसने गलती किया था कि निकिया था और जिसने किया था वो मेरे साथ बैठाया आजे यहां तो बुड़ बढ़ा रहा है और ज्यों सब्सक्रस्थ्स अबढ़ा है इग्सामनेशन लाइज अब लोकिव में यह लेके बैठना है आपके दिमादने में होना चाहिए सब्सक्राइब करूंगा ही या करूंगी हुए और जिसको बीज प्रस्न नहीं आता है उसको फिर परिचान देने कि अगर आपको लगता है 20 प्रस्ट आप नहीं कर पाइंगे पास्टेश्ट फर्स्ट जैसे इंडबर्चन खेलाते हैं तो परिशाद देने मत जाईए ठीक एक सालोड तेयारी करिए आपको करना क्या है पहला प्रस्ट पढ़िए समझ में आया ओके नहीं तो आगे बढ़ ज आपके पास बाद में 15 मिनिट बचेगा लास्ट में रिवीव करने के लिए लेकिन अगर आप प्रस्ट पढ़ने में समय बर्बाद कर देंगे तो आप यह नहीं कर पाएंगे और फिर आपके कुछ ने कुछ छूड़े आएंगे चलना होगा ना पिर इसमें आपको मैंने 20 प्रस बोला तो जो साब कर डाये उसको देना है ना पैसे पर नहीं उलजना है फर्स पाइव मिनित की बात कर रहा हूं मैं पहला ना चाहरा हूं पहला समझ में आए आपको जो से मान लिए पूछ लिया है कि दिये गए वाक्यांस में कौन सा समास है इतना तो समय माख गभा है कि लंबोदर दिया हुआ है तो बहुगरी समाथ नहीं है कर दा रहे है दो कि यह दो आ ज़से को मैं बोलूं मैं बोलूं काने आज कि तामबर ओड़ रखी है तो लंबोदर हो जाएगा करिए नहीं हो तो इसके बाद आपको करना के भी प्रस्न होगे इसके बाद पैसेज पढ़ना मैंने आपको बताया है पैसेज पढ़िए और कर लिए आपके पासे लाइन वन है रमेश आपका कीवर्ड यह रहेगा आपको दिक्कत नहीं होगे सिर्फ दुबारा दुबारा पढ़ने के लिए खोजना नहीं पड़ेगा ठीक है जैसे मन करें वैसे लिख लीए यह मेरा तरीका है आपको ना अच्छा लागा तुमत रख पहले पूरी बात सुने लिए फिर मैं आपसे बतियांगा किलिमफोन कर लीजिए तो फिर मेरी आदत है कि मैं लाइन वन तू त्री ऐसे करके लिखता हूं आपकी आदत लाइन वन तू नहीं है तो पहला सब रहाग रखिए लेकिन यह ज्यादा आसान तरीका है वान तू यह सबसे आसान तरीका है क्यों गलत बोल रहे हैं करता ही है जो नहीं कर पाएंगे उसके लिए नमस्ते अपने तरीके से काम करिए जब भूल गया एक और प्रणिम करताने का रहा है ठीक है यह होने के बाद उसमें बटन रहता है क्या पिंक रेड और ब्लू कुछ ऐसे रह इसमें वहां डाला है मैं देखांओ आज तक वह रिव्यू नहीं कर पाए लात्त में और उसके चक्षर में न इधर के रहे न उधर इस रहे हैं लिए ना आपको घर प्रश्णों को रिव्यू में डाला था और बाद में टाइन सब्सक्राइब कर पाया तो मैं समझाया मैं पूला क्यों डालना था अगर आप पास्ट करते जाएंगे ना आपका आराम्स हो जाएगा करता हैं जोती जोती जरूर डालेंगे तो मैंने तीन चीज बता है रिव्यू में नहीं डालना है और उसके बाद लाक में आप जाके देखेंगे पंद्र मेंट आपको कंफर्म बचेगा मेरा एक गंटा बचता था तो आपका पंद्र मेंट को बचेगा उसको आप देख लीजिए और इस तरह से आपका समय का सबूत्योंग होगा और शफल होने के चांसे बढ़ जाएगे कि याद रहेगा कुछ न याद है कंप्वूटर उठाट इज़े में रखेंगे लिया इस पूछन था बोलिए और अंग्रेजी क्लास में प्रस्न का उतर हिंदी क्लास में एक से पचीस तक मैंने कोश्चन अटेंड किया तो उसमें से माली दिमाश्य कोश्चन अग्रेजी क्लास में प्रस्न का इंसर किया उतर किया उसके बाद मेरा पास में जा रहा है तो फिर में उसको लाश्च में उसको देखूंगी फिर पचीस के बाद नहीं जाओगी ना कि आपने बोला पांच में पर दिया हूँ आप तीस कर लेजिए ना उसके बाद फिर से शुरू से करिए रिशा बोले क्या है फिर मैं शुरू करूं तो यह इंग्रिस में भी से अभी आपने करना तो पांच में बीस सवाल आपना टार्गेट रखिए तो सरी हिंदी में ही होगा कि इंग्रिस में भी 20 इंग्रिस तक है आप अपने गाहों से चलिए हमारे गाहों तक आने में 20 इस्टेशन हूं छूरू दिए बोलते हैं पहले बोलते थहें और जहां से उसी इसात से चलिए हम आजरे बढ़ते हैं, चार वाक आपको दे रहे हैं देखें आप लोगोने पढ़ाय वड़ा इसी है कि जुट्टे बट जाने मनुद्वेस्त हैं चलिए सबसे पहला वाकि देता हूं सब गोडा काला नहीं होता है देख पा रहे हैं तो बताईए गड़ जो लिख रहे हैं सब गोडा नहीं दिख रहे हैं मैं हूं सकत्त qo लगोडा नहीं होता है । पुराइट रहे हैं ना सब काला नहीं देख पार्ट्व manner, हर एक गयाए दूद्ध नहीं देती और यहार हर एक गाय नूद नहीं देती है प्रतेक घोड़े काले नहीं होते हैं यहां सब है उसे उपर लिखे हैं प्रतेक घोड़े काले नहीं होते हैं हाँ काले नहीं होते हैं प्रतेक घोड़े के अच्छी नहीं होती है अच्छी नहीं होती है अच्छी नहीं होती है इस यह चार दिया है पहांचन दूँ यह चोर दूँ नहीं क्यारी करते हैं चार में पता कर जाएगा वाकि आप लोगों ने लिख लिए अब इसमें से आपको करना है कि जो वाकि गलत है उसको चिल्हित करना है और यदि सही है तो सही है पड़ा पड़ करिये दो मेंट का समय अपने अपने आप कर दिएगा अच्छी नहीं होती है कि अच्छी नहीं होती है यहीं लिखा हुए है आपको वाकि शुद्धी का एक और सुत्राज दे दूँगा पहले मैंने नहीं दिया हो ठीक है लिखने है सभी ने शुरू करते हैं पहला बार के पंकर जी पहला बार के गलत है सही है क्या होना चाहिए पहला बार के मैं तो गोड़े लिखा ही है इस प्रतीय गोड़ा होगा और तो गोड़े लिखार नहीं होते का बीखार क्या है य है इस भी वे को फ्रकी स्तियर समुदेर्यागमद एर आपृट वेड़ी आपकर 2 पृट काल से यह असेemor आपी आप काली तो के सिर्जम केपके Самria अविवर वासति और यहां काले होगा है इसी ने बोला गया है गोने काले का धेद नहीं अगला वाक हर एक गाय दूद्ध नहीं देखी तर हरे लिख सकते हैं अब प्लस एक लिखना पड़ेगा हर और एक नहीं होता है हर और एक नहीं होता है यह जो गलत लिखते हैं या तो एक होगा या हर होगा लेकिन यह हर एक लिखा जा सकता है और रॉमेगी की मत्रा उसको लिखा जा सकता है यह रहे चले आज यह बढ़ते हैं हर एक गाय दूद्ध नहीं देती यह वाकर प्लस है प्रतेश्ट के सप्ष्ट्थ अच्छी नहीं होता है जो लुड़े कारें प्रतेख पुष्टक अच्छी नहीं होता है पर benefit जुकन पृस्ता अच्छी नहीं होतीते देखे जो चुर मैंने अपको दिखाया है यह विश्षण का विश्षिइ सुट्र विश्षण का उब भीशिषष पर बताने का प्रयास कर रहा हूं इसमें क्या होता है जब प्रस्तेक लिखा होगा जैने लीडिए नौट कूं लिखने जा नोट कि जब प्रस्तेक आएगा तो उसके बाद संज्ञा और संज्ञा एक बचन में और सब्छन लिखा रहेगा तो उसके सकता संज्या वह क्या होगी एक वचल में कि एक की बात कर रहा है ना एक को चुन-चुन के मारूंगा बोलते हैं ना हमारे भाया तो प्रस्टेख मतले एक की बात होती है तो उसके बाद एक बचलेंगे इसी चलाएंगा तो यह सुत्र याद रहेगा इस तरह चोड़े-चोड़े सुप्रों आज में सब्सक्राइब करूंगा जी सब्सक्राइब जी सर्थ आप लोगों से बात कर रहा था तो एक समाना जी करण की बात आई उसी और आधे से लोगों मैं मुझे बता रहा नहीं कि समाना अधिकार में कहां प्रियूग होता है कि में होता है जहां पर इकुल मतले बड़ाबर का चेंज आप लोगों को अभी वर्मी दे रहा हूं कि जब हम लोग बात करेंगे हिंदी में तो प्रयास करेंगे बोलने का नहीं नोकली लग जाएगी न आप लोगो बहुत बहुत रिकत्व होगी बहुत अंग्रेजी पटर बोलता था बड़ी बेज़ित्य हुआ हुए हमारी तो आप लोग ऐसी बेज़िती कहेंगे जाओ इस तरह कि बाते सुने होगी आप लोग नहीं सुना है तो आप लोग देख बारो और स्टिल इसको खोजीएगा समाना दिकरण का मतलब होता है इसका दोनों के समाना दिकरण होता है समाना दिकरण समाना दिकरण तीन शब्दों से क्यों होता है मतलब दोनों को पकड़ के रखता है इगर भीया को ही पकड़ेगा भाली को ही पकड़ेगा घ्राली होने देगा ठीक है जैसे राधा और मधू लिख लेजर और ये लगये चे यह करते हैं में के दोपते हैं लिखा करोर्णी करताहिए और बन चो करते हैं सब्सक्राइब, जोड़ता है तो टीवी की से जोड़ता है, तेवी कोल का मजबूत जोड़ है देखें हैं आप लोग नाव जाता है प्रेशार के और लखड़ी दुबाता है और यह तीम चीज़ें इसमें आती है और यह महत पूर्ट रहेगा आपके लिए कुछ लोगों को आपती सी कारक समझ नहीं आया था आपको भी कुछ लोगों को भी अगर नहीं है तो मिश करेंगे हमादे बढ़ जाएंगे कारक चिनों के लिए सबसे पहले आपके नोट करिए करता कर्ण कर्ण कि अबादान है अपादान संबंद बहुत है और संबोधन कि में होगा कर्दा कर्म करण संपर्दान अपादान संबंद अधिकरण ना कि साथ ऊंगे अब इसमें देखिए करता मतलब राम ने बंकी बजाई करता की पहचान ने शब्द करता के साथ ने जुड़ा होगा राम ने रावन को मारा कर्म के साथ को जुड़ा होगा लिखने के रहे खोले हैं अगुट को देखिए हम की करता के साथ में कर्म चाहिक है करन मतलब क्या होता है छुज करता है मतलब से साधन काम होने में सायका ने पांटोब से आया अगर मैं पूछ हुआ आप बस से क्यों आए पढ़ने के लिए हाँ तो यहां साधन क्या होता है करन होता है उसके बाद संपर्दान संपर्दान मतलब क्रिया का उदेश है आप बस से तो आए लेकिन क्यों आएगी तो पता चला कि निगार सेटर में लगा हुआ है वह देखने के लिए जोड़ जाए वह संपर्दान है और उसके बाद होता है अपाधान अपाधान में भी स्थे आता है लेकिन एक अस्थान से अलगाओ जैसे आप नांगलोई से मुझफर पूर्टक गए तो से यहां से वाह एक प्रिया के अस्थान से वटकर दूसरे अथान पर जैसे घंगा हिमाले से लिए अलगाओं का भाव होगा है एक अस्थान का दूसरे अपने उसके बाद आएगा संबंद भाईया बाबु जी स्थाचा जी यह संबंद होता है क्या संब्ढ़ के समद्ध का इस रावा की बहन राम की पत्नी की सीटा इपके मेरी पुस्तर मेरी पुस्तर में क्या संबद्ध है अब गया इस यहां कारश्चिंच छुपा हुआ है इसमें आता है इसके बाद आता है अधिकरान और समय का बोर होता है जैसे ब्रह्मात सर शो चार वे शुरू हो रही है तो चार बजे का है इसमें दिया है तो च्या होगा उसमें बताई लंका में बिल्कुल थान है तुबह के समय वहां के जो है वह क्या होगा अधिकरान बहुत अच्छा उतके बाद संबोधन साधित दाली मेरे पास कोई नहीं इस लिए बोल देता हूं लड़कियां बोलती है ना एजी सुनो जी सब्सक्राइब करते हैं जे अधर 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 उदारन बोट न बहुत वागा है तो यहां बच्चों शब्द मेने शम्मुधन दिया उदी सम्मुधन में आए अगा अगा है अधर मैं कहूं रे चोंडिलिवाले सिर दिख और जारा तो वहां वहां रे मैंने कहां वह क्या ह कि अगर दो कर्म हो तो कौन सा प्रधान कर्म और कौन सा गौन कर्म होता है अगर वाकिन दो कर्म होतो प्रधान कर्म हो ना कोन होगा अगर कर्म सा इस संदर देखिए जिस पे ज़्यादा जोर दिया जाना है ये दे राम ने तो जो और के बाद लगता है वह प्रधान हो जाएगा और यह कारश कि इन्हों की कानी खतम अब हम आते हैं अलंकार में कि अलंकार में मैंने कहां तक बताया थकल कुछ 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 सब्सक्राइब बताईए ना में और लगाश्क प्लेस्पों किम बताएब सब्सक्राइब बताते आगे सलंकार सब्सक्राइब अलों कैसे हैं अगर रिजाज़त हो तो कहूं कि पढ़ाया जा रहा है मुझे लग रहा है तो प्रस्ट करेक्शन वाला आता है यह 10 प्रस्ट पूछता है और यार अलावा करके जो क्यों प्रस्ट वाला देता है पूछता है तो मेरे समझ से सर इसके यह पूर्शन अभी यारा लावा क्यों आरे सवाला कभी सही से लिए उस पर भी करेंगे उस पर आएंगा हम खाली पाक सदम करते अलंकार फिर हम आगे बढ़ेंगे ठीक है ने से अभी शुरू आप साहिद ले से जुड़े हैं या मैं श प्रति दिन करते हैं तरी को अप्पश्च लीजेगा खाड़ में पूरा नहीं हो पाएगा फिर हम रांकोला का भागोत करते रह जाएंगे चली सलंकार की मैं बात कर रहा था क्या मैंने बताया था कल क्या मतलब है कि एक ही और से कई और से निकल सकते हैं वह स्लेश लंकार में आता है उदारान मैंने क्या बताया था मैंने बताया था रहिमन पानी राखिये दिन पानी सबसूल पानी गयन उबरे मोती मानसूल अर्था पानी जो एक शब्द है वो तीन लोगों के लिए उसके तीन रूप बनते हैं ठीक है मनुस्तिक लिए पानी का मतलब इज़त बना कर रखिये सूने में पानी पढ़ता है और मोती में जो पानी पढ़ता है वही पानी है लेकिन सीनोे का रूप बदल देता है ठीक है एक सब्द के साथ तीनुध जुड़े होंगे या चार सब्द इस तरह से होगा को स्लेश अलंकार होगा ठीक है वो किसे उपमा में अंतर आपको पदा है क्से ओर यमक में बदा ह सब्द रहेंगे करना कि दो के भी तुलना की जाती है लेकिन सब्द रहेगा मूलाधार यह ध्यान रखिएगा कई बार हम लोग कर्फ्यूज होते हैं इससे तो गलती नहीं हो पूचा कहीं जो आप पूचा नहीं हो आप प्रसले के मत उलचिया ठीक है क्योंकि भेदों में उल्चेंगे तो विक्कष हो कि आप खाली समझने का प्रयास करिए आगे बढ़ते हम लोग अनुपरा सोला भेद पूच्छा है वो मैंने आपको बता दिया है उसके बाद एक व फिर्प लगें तुम तो ताप्यार सप्पे के पोते लग रहे हो कि यह बूल दें अरे धन्ना सेट हो गया मतलब ज्यंग मारते हैं जहाँ जिसे इसमें एक उधारण दिया हुई अक्सर यही पूछा जाता है लिए लिए आज चाम हम तो बरसों कित जाए अजसे का सिकर और बंद कर लिए हैं घंश्याम हम तो कित जाए हैं घंश्याम हम तो बरसो किस जाए बरसना देश पारें जो मैं लिख रहा हूं देश है ठीक है है घंश्याम हम तो यह पूरी एक ही लाइन में है अगली लाइन है नहीं नहीं मनमोहन है प्रिये क्यों पकरत तब पाएं पकरत अजल में बिहार की कुछ चेद्र हैं निखलान चल वगर यह लोग अवदी वासांस काफी प्रभावी दिखते हैं इसलिए लोग घुरा बोलते हैं पकरत क्यों पकरत को रवता हमारे यह वाले बोलेगे क्यों पकरत है यह हिंदी में अड़ा हो गया है लेकिन पहले रह चलता इसलिए अगर मैं ही घंश्याम ने लिखते हैं तो फोड़ी लाइट वाली दिकत है नहीं घंश्याम मैंने लिखा है हैं घंश्याम हम तो बरसं कीत जाये मतलब अगर हम ही घंश्याम हैं तो कहां जाके बताएं लोग बोल रहा है अगर यह मनमोहन है प्रिये क्यों पकरत कता पाएं मतलब अगर यह मनमोहन भवान के नहीं है तो क्यों के पैफ़ पड़ रहे हैं आप लोग जूँस्याम को यहां दो रूपों में दिखाया गया है तो यहां कर रहा है कि अगर क्रिश्न नहीं है तो जाओ कर यह और बरसों ठीक है यह खाली यह जो मैंने शुक्ति बता है इसको दिमांद में रखेगा घंस्याम बरसों कि जाए यह तीन सब्द याद रहेगा तो यह वक्रूती हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ें वक्रूती इसका इसका एक बार और अर्थ बता दीजिए कि वक्रूती अलंकार क्या होता है वक्रूती का मतलब उते जहां ठेला बोलते हैं मतलब हमारी भासा में लगते हैं जहां व्यंग बोलते हैं पूरा का पूरा वही है फिक है और यमक में अंतर समझने आगे आप लोगों को वक्रूती समझने आगे भाए ना अब एक होता है लटानुप्रास अब अर्था लंकार में चलते उपमा लंकार बताये था मैंने उपमा का मैंने बोला था अमारे साथ केरल की नडम है तो खाने का वेंजर न समझें आप लोग उपमा मतलब उपाधी दी जाती है पैसे उपाधी दी आती है पंकज तो में दिए यह रूप रहे पंकऐ तू पंकज मagnा जो प्रयारी पंकज तो W प्रइगांग भी है मिन करीप प्यारी भी है मरिघांग भी है मरिघांग री त्यार कि लिए प्रिजा दिया रहा है मतलब पंकश तो पंकश ही है या किसी को मैं हुआ कि आप चांद के समान दिखते हैं चांद जैसे मुखडे पर बिदिया सीतारा जा दिया मतलब मुखडे को अमने क्या दिया है चांद जैसा कर दिया वहां उत्मा दिया जा रहा है आगे बढ़ें अगले में चलें या रुकना है बोलिए कि अदरी बुलिए कुछ पूलिए अपलों नाइन वाले है अधिसर उत्मा अलंकार का री के लावी बहुत सरा सदाता है ना सरूवाला कुड़ा बतागी जिना जिना सफ एगे दूसरा हरी पाद कोमल कमल हरी पाद कोमल कमल लिशक्ते पेंको मतलब हरी मतलब बहुआ स्रिकिस या फिर हरी विश्णु का पद मतलब पैर और इसके बारे में चाट्चा की आपको पता ही है बस इतना ही है कुछ और बता हूं या आगे बढ़ें सब्सक्राइब मनु जनू. मनु जनू जनँ हून. जानो. फिर मानु हून. मानु के बाद मानू. लिग लिख लिख 타burn, मानो के बाद निषचे, निषचे के बाद लिएक बड़ी एक और लौ. इतना इतना मतलब दो चीजों में जब तुलना कराई जाए ना तो आप समझे यह कौन सा अलंकार है उत्प्रेक्षा उत्प्रेक्षा का एक आदुदारण आपकी तरफ से आए मानो जून रहा है सरुभी मन पाउन के जोखों में मानों से शुरू किया है उसका चेरा ऐसा चमग रहाता मानों सूर्य हो मानों लगाया तो यह मानों जहां रहे जानों जहां रहे उन सब से अफमान सकते हैं दो वस्तों के बीच तुलना की जाती है और जब दो वस्तों के ब पीवर्ड मैंने जो बोला उसमें बताया मनू जनू जनहू जानो मानू मानू मिश्चे इव ज्यों और सबसे आसान अनुप जलोटा जी को याद करिए उन्होंने गाया था पायो जी मैंने राम रतंधन पायो लगा मंगेशकर से लेकर के सब भजन गाईकाओं नहीं गाया है कि पायो जी मैंने राम रतंधन पायो कैसा दन राम राम को रत में रत्म पहले महिए मना होता है ना तो राम रतंधन पायो यह उसके खालंगा रहे हैं अजब बढ़ें इसके बादाता है अतिश्योक्ति इसमें साकेत किसने लिखा था मैं इसलिए सवर्ग से मिलने जा रहा है सवर्ग से मिलने जा रहा है इसका मतलब बढ़ा चला के बुला साकेत यहां से कैसे सवर्ग में मिलने चला जाएगा किसी के बारे में बढ़ा चला करके अधर बोला जाए तो वहां कौन साल अलंकार होगा इसके बाद आता है अगला आता है भरंतिमान भरंतिमान वारे में प्रस्म रहता है कई बार अगला भरंतिमान में क्या होता है किसी में आपको नीडा रही है ब्रंतिमान में किसी में किसी का भ्रम पैदा होता है अगला इसका सबसे आसान उदारन है आप उर्ठ आन पाए घया है अगलता है बंगल में अलता बोलते हैं नाइन खेट मिन जान हर श्री भीड़ल नोता है और एगला और है 9 डregल गला जुखिक लगाने के लिए फिर फिर जानी महावरी कि एड़ी भीड़त जाए कि एड़ी भीड़त चुपाए जा रही है यह आता है आपका भ्रंतिमानि में भ्रंत पैदा होना और भी बहुत सारा आएगा फिर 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 उपमान का भुड़ा है तो कि पोफमान और को पमय की कि रूप मताएं कि विशे सब्सक्राफ के अधिए और दुंबब धिरा नीजेश जोॅगहिन ने पर लूद की अधिनध्य commence कोनों शब्दों में अंतर आपको पता चलेगा फिर फिर जानी महावरी एड़ी भीड़त आए इसका अर्थ मुझे पता नहीं है और महावरी मतलब जो लगा चुकी है उनको बोला गया क्या रहे हम तो लगा चुए हैं तहां यह लगाने के लिए इस वाकिए की विवेचना कर लेगेगा मुझे इसका पता नहीं है इसके बाद अगला आता है संदेह अलंकार कि संदेह अलंकार मतलब एछी चीज की एछी चीज की क्या हो दूसरे चीज में होने की बात अगर लगे ऐसा ब्रह्म पैदा हो तो वह संदेह अलंकार में आएगा कि अगर दिख लेए संदेह अलंकार एक वर्सु का उसी वर्सु के समान दूसरी वर्सु संदेह होने का संदेह मतलब यह जो संदेह के बात देखिए यह जो अर्था लंकार है अगर अर्था लंकार के भेद आप देखेंगे पर 145 रूप है अर्था लंकार के लेकिन जो मुल मुल जालना है उसमें एक और आता है हमारे लिए वह है मानवी करण लिए कि देखें मानवी करण में क्या होता है आप लोगों ने राजी श्रीवास्ताओं का नाम सुना है ना राजी श्रीवास्ताओं विशारिया पेड़ को भी बुलवा देते ते वह बंवाली कहानी में सुना था ना वह ने का पटू इसका मतलब है कि निर्जीव वस्तु में प्रजीव के समान भावनाय प्रकट होने लगें तो अम मानवी करण होगा है कि फूल हां से कलिया मुश्काई ना फूल हसता है ना कली मुश्कुराती है ब्रहमर गीत में इसका ज़्योंग है मेघा आये बड़े बनकर समर समर कर कहने का मतलब आप राधी स्रीवास्तों के याद रखिए कि वो कैसे मानवी करां किया है उस बंदे में कि हर चीज को पेंड करता फटू कुर्ची कैसे चलू इस तरह से मतलब निर्जीव वस्तुम में प्रजीव होने का जो सौंदर बोद करें वह है मानवी करां अलंकार है कि अधारन बोला दिली में एक बार पालिका बजार में बंप अधा तो विक्टिम जो था उसके पत्रगार के पूझा वहीं कैसे पटा उसने बंप पहले उस आदमी के हाथ से उछला और कूझ के मेरे पास आया और मुसे पूचा मैं हां गिरूं तो मैंने गिर जा फिर उसन तो यहीं आपका क्या है मानवी करन है आगे बढ़े निर्जीव वस्कों को मानव के समझ भावनाएं दिए जाता है कि इसके बाद कुछ और विचित्र है निकली के मुझे लगता है पूछा नहीं जाता है पूछ या तो इसमना आता है प्रतीप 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 एक ऐसा शब्द है इसको उल्टा सिरा पढ़ेंगे तो वही आता है तो इसका रूप दिए हुगा प्रतीप का अर्थुता उल्टा अगला लिखे इसी का तुत्र है उपमान को उपमेय बना दिया जाता है प्रतीप प्रतीप पापा वलब प्रतीप उपमान को उपमेय बना दिया जाता है और उपमेय को उपमान तुम्हारा चेहरा तो चांद जैसा चमक रहा है लेकिन अगर हम चांद से जाती है अरे चांद तुम्हारा चेहरा तो नंदनी जैसा सुन्दर दिख रहा है इसका मतलब हम उल्टाब कर रहें तुम्हारी चांद से अधिक खुणार है और यह यह फ्रतीप होता है जो आम जो हम उदारहां देचेह मैं उससे हटके वैसे तुम्हाप्षम सुर्य है जस्वत को हट कई मिलेंगे आप सिर इतना ध्यां देखें वर्ट ध्यांद रचें प्रतीप के बाद आएगा आएगा अप रहान से आता है अप अप तो आप लोग लिख लेंगे ना अप यह होता है हुआ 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 है यह जो जरी लगा हुए ना उसमें छोड़ा हुआ का मात्रा भी है अब यह मुझारण नहीं कर पाएंगे संस्रीट का सब्द है लिख लिए आप ऐसा कोशी दिखे दो लिखा हुआ है उसमें छोड़ा हुआ का मतलब कुछ छुपाना अब शुपा कर अश्ट्य प्रमुपता दिया अब रिपी ब्रगेट में लिखना शिपाना श्ट्य छिपा कर अश्ट्य को कि या जाता है प्रधानता दिया जाता है जैसे बुद्दावन निखिए जिसर है नहीं पलास के सुहूप यह पूहूप फूल को बोलते हैं नहीं पलास के पूहूप यह यह जरत अंगार इसका मतलब है कि जब और पहीं चीज को छुपा के दूसरा कुछ बोला जाएं तो वह किसमें आएगा अप अगला लिखे और नन्वय और नन्वय का मतलब होता है उपमें और उपमान एक ही होते हैं ते लिख रही हैं आप अगलिखे उपमें और उपमान एक ही होता है जैसे एक उदारन लिख लिए सुन्दर नंद किशोर से अगला लिखे विभावना विभावना का अगला विशिस्ट भावना विभावना विभावना विशिस्ट भावना एक उदारन उसका बिनुपद चले सुने बिनुकाना मतलब इसके पैर नहीं है वो चलता है कान नहीं लेकिन सुनता है यह विभावना विशिस्ट भावना की प्रति बिनुपद चले सुने बिनुकाना मतलब यह विशिस्ट भावना या कल्पना का बोध होता है इसने कि बार हम लोग बढ़ा चड़ा के बोलते हैं विशेश्वावना या कल्पना फिनमों में बहुत दिखाई देती है कि ही रो एक बार ऐसे जंप मारता है और पता चलता है एक पार दूसरे पार चला गया यह कल्पना है कभी की अलेकर की कल्पना है विभावना वो शब्द होत पंपना उफिनलग उत देवा ओ कि डिवार ओंपना फिरी कई है धिवार केपन है की दीवार में कि डेखिए के अ क माख की माओ आ है और आखरी लिए बहुत है विशेश शोक्ति लिए विशेष उक्ति होती है न Luke आप भोग लगे ए विशेस में उक्ति जोड़ता है विशेष उक्ति अब कुए हैं विशेष सूक्ति कहते हैं ये विवाना का ये है अंतर क्या है है कि अधिक यह बुरा मत मानिएगा आप लोग यह चात्रों और गुरु के बीच की बात है तो मैं गुरु नहीं मानता अपने आपको प्रशिच्छ को देंगे जान लिए जो गुरु मिला ही विर्यन सिक्ता में कि मुरख घ्रवेन चेती कमा चेत चमे की मत्रा जो गुरु मिला ही विर्यण चि सम मतलब भागवान भी आपे पर हां मिनी सक्ता है उस आदमी को जो गुरु मिला ही विर्यण चि सम वी रंची अब थोड़ी सी वह कर लिए अभ्यास पर किया यहां तक मैं च्मियर कर पाएं आप लोगों को हाँ यह ना अब फोड़े से मैं अब यहां लेनू रुपया जो सब्द होता है ना रुपया सब पैसे लिखते हैं इसमें वर्थे में कहां चुद रहेंगे यह रूप होगा रुपया में या यह वाला रूप को अब है यह राम है चोटाओ एसे लिखते हैं और बड़ा यहां पढ़ा है नहीं पढ़ते हैं तो मां कि यह अधा पाटे थे ठीक आगे बढ़ें एक और लेते हैं लिखेंए तक यह होता है तक तो नहीं धाओं होगा है यह अनिकार्थी शब्द में आ जाता है और यह पत्ष पत्ष मतलब क्या सब्सक्राइब मतलब होता है रोगी का खाना मतलब होता है रोगी का खाना अगर है अगर है कोई दाइबीटीज मरीष है उसको मेठानी देते हैं की तो रोगी का खाना होता है पत्ष बोलते हैं एक और सब लेकित प्रवार प्रवार राख यह जरह मैं समनार सकतंत है प्रवा और राख फाज़ा उड़ तो प्रवार और प्रवाल दो शब्द है प्रवार और प्रवाल पूचा जा करता है प्रवार मतलब क्या होगा और प्रवाल मतलब क्या होगा प्रवाल देवार कि प्रवाल यह वस्र होता है प्रवार मतलब वस्र होता है और यह मुंगा मतलब में पहिंते हैं मतलब मैंने एक आदमी को देखा ड़तों उंगलिम पहले था मैंने का गले में किलो का डाल लेता है ठीक है वैसे बुरा मान जाते हैं लोग तो प्रवार मतलब बश्क्र होता है और प्रवाल मतलब भूगा है यह तरह का रत्न माना जाएगा तो देखिए उंगली खाने लगी देखिए और मरीची और मरीची लिखे मार में छोटी की मातरा चौँ में छोटी की मातरा एक सब्स है मरीची और दूसरा है मारीची बस आज के लिए इतना इन दुनों का अर्थ क्या होगा सूर्य और चंदर दोनों के लिए मरीची शब्रता प्रयोग मतरा है देख पा रहा है आप लोग बोड देख पा रहा है आज बने हम लोग आज दो प्रेश्म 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 और रिख्यात मतलब रिख्यात में एक तौ में हाट लगा हूआ अरो दूसरा तो में हालंत नहीं लगा हूए तो मैंने हालंत वालन्त वाला श्वांत यह उल्हाध्याद को बताए विए चेरे मांतरा था में, मरीची में, मरीची का मतलब किरण, चोटी। मतला किरण और बड़ी वाला सुर्य और किरण वाकि लिखिए धंडे को फाहराया गया, घंडे को फाहराया गया, लिखे, बोलना नहीं जंडे को फैरा आए गया दूसरा वागी लिखिए चोर पीचा गया माता पुत्र देखकर प्रसंद हुई अगला है क्रिश्न ने राधा देखा है क्रिश्न ने राधा देखा अगला वाच एक और लिखेंजे उस्ते पानी भी पिया नहीं जाता है उस्ते पानी भी पिया नहीं जाता है कितने होंगे पांश हो गएचा है ना इन वाक्षियों की हम गलती पिया में बड़ी की मात्रा है और में चुटी बड़ी कर देंगे तो पिया हो जाएगा पती पहले पहला वाती का है जंडे को पहरा है कहां गलती है को नहीं होता है निर्जीव कर्म के साथ को का प्रियोग नहीं होता पहला सुत्र है जो मैं रिमाइंड करा रहा हूं याद करा रहा हूं अगला चोर पीटा गया चोर सजीव है तो को लगेगा तो को लगेगा निर्जीव करना है तो लगे ना चली आगे बढ़ते हैं अगला बात माता ने पुत्र को देकर प्रसंद हुई क्रियर है अगला वाक है क्रिस्न ने राधा को देखा बिल्कुल राधा को देखा को का प्रियोग हो गए है इसके बाद अगर को लिख दिया मैं तो कौन सा कारक हो गई है किस ने राधा को देखा क्योंसा कारत और ये इसमें इसमें क्रिया सखर्मक क्रिया कोई उच्छ लिए क्रिया है क्योंसा क्यों तो देखे गाई देखेगा तो सकर्मक है कंफर्म ठीक है चलिए अगला वाकर के पानी का वाच्ञत देखे जड़ाना अइन गलत है कि नहीं है कि इसमें क्या होता है वास्य पर देना हो ना बहुत भीमार से पानी भी नहीं पी सकता है ना तो इसमें यह वाला प्रियोग होगा है यह पांच सब्दें सब्सक्राइब है छोड़ दिये कि प्रत्या जी है नहीं है चलिए जो प्रत्राइब आप लोगों से शूरत से आने पर दोगता है अगली चर्चा में आप लोगों से शूरत से आने के बाद मिलूँगा सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को अगली क्लास में लोगा तो आप लोग अपने प्रस नहीं कठा करें रखिएगा अब मैं एक रैपीड साइटेस्ट करूंगा जो मैंने बटाया है अगे ओवर टू दिपक्षर और अब दिपक्षर से बात करें यह वाला है यह बटा कवार दीजिए अब जंडे अपना प्रस्ट अगर जंडे रहेगा तो गया को गये हो जाएगा तो चीक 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 बहुत कोई बुडिया बोली सब्सक्राइब का प्रेवाची दारा होता है ना सब्सक्राइब यह बोला जाता है वह कौन सा लिंग होगा अगर इस्तनी है तो इस्तनी लिंग होगा ना सब्सक्राइब लेकिन दारा सब्सक्राइब यह तो वहीं रह जाएगी तो वहाँ वह वहां लेकिन मैं का थारा यह टो इस लिंग होगा आपका डॉपनली नहीं होता है होता है भी होता है अब लिखे ना पूशर होता है वार परिष्छत चाहता है आप ना पुंशर मीखे तो लिखे न कि आप क्रिप्या का प्रयोग नहीं करते हैं तो मैंने कर देते हैं पांच लिए वैसे करिये परिक्सर जैसा चाहिए बाठी प्रसु फिर लेते हैं बाद में कर द्याओगे अजा प्रस्क्राइश कर दूसे कर दो करो लेंगे अजाए परिक्स एंटेश्टल जिए हैं पूरे हैं प्रस्क्राइश्ट प्रस्करण कर दिम्स लाइज मॉप चलेगा अभी पता है ना और ये मॉप दो घंटे का मॉप है अज पूरा ठीक है तो शुरू करेंगे शुरू करेंगे शुरू करेंगे शुरू करके अपना अपना लगाने के बाद किसका क्या स्कूर हो रहा है मुझे थोड़ा सा बताईएगा और एक चीज तुन लिजे सब लोग उसके बाद मॉक में जाईएगा मैं जो आज करने वाला हूं यहां से देख लिए आपका जो पॉर्शन है यह दिख रहा है बोट दिख रहा है क्या यह सब्सक्राइब नारेशन आपका अभी का जो दो साल का ट्रेंड है 2019 और बीस का ट्रेंड है वो पता है आप लोगो देखिए मैं जो लिख रहा हूं थोड़ा सा कॉपी पर नोट करिएगा आप लो पर बाल थो यह सबस्दिट प्रफिए आपका सबस्क्राइब नो दो प्रवब है क्या आप लोग neutral है आपका जो प्रफिए यह बाखर रहा है यह दो वोगदिए यह देख लिजे आप लोग यह आप लोग का पैटन है ठीक है और इसमें कोई चेंज नहीं आए ऐसा होता ना कि कभी रैंडम हो जाता नहीं होगा रैंडम होगा यह इस बार का आप लोग का पैटन आने वाला है जैसी कर बोल दीजिए एक बार रेड कलर से दिखनी रहाएग आप लोग इसका स्क्रीन शॉट ले लिजेगा सर हम लोग को भी क्लास करना है अभी